नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। साथियों, हिंदी व्याकरण और शिक्षण विधियों का पेपर नंबर 18 लेकर आया हूं पीडीएफ सहित। बहुत ही शानदार स्पेशल प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, पूरे के पूरे 30 प्रश्न। देखिए, reet पात्रता परीक्षा जो कि जुलाई माह में आयोजित होने वाली है 2022 में, उसके लिए और उसके बाद में जो 3rd ग्रेड का मुख्य पेपर होगा उसके लिए, साथ ही 1st ग्रेड, 2nd ग्रेड, एमपी टेट इत्यादि के लिए भी बेहद ही उपयोगी प्रश्न है। तो वीडियो को पूरा देख करके जाइएगा और कोशिश क्या रहेगी कि 25 प्रश्न कम से कम आपके 30 में से सही होने चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक एक प्रश्न को व्याख्यात्मक रूप से हल करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न आपके क्या है। अगर आपको इसकी पीडीएफ लेना है साथियों तो हमारा टेलीग्राम चैनल है स्टडी विद PN LODHA के नाम से, गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, वहां पर आपको मिल जाएगा स्टडी विद PN LODHA Telegram channel, ठीक है। वहां से आपको इसकी निःशुल्क पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी। तो आपके पहला प्रश्न इसमें आप पूछा जा रहा है, देखो शिक्षण विधियों और व्याकरण के प्रश्न मिलेंगे, 20 प्रश्न हिंदी व्याकरण के और 10 प्रश्न यहाँ शिक्षण विधियों को देखने को मिलेंगे आपको। तो पहला प्रश्न है, अधिक विश्वसनीय परीक्षण है शिक्षक निर्मित परीक्षण, अध्यापक द्वारा निर्मित परीक्षण, आत्मनिष्ठ परीक्षण और प्रमापीकृत परीक्षण। तो देखो, अधिक विश्वसनीय परीक्षण किनको माना जाता है, इस प्रश्न में आपसे ये पूछा जा रहा है। तो प्रश्न संख्या 1 में साथियों सोच समझ करके उत्तर दीजिएगा। इसका जो सही उत्तर है वो है प्रमापीकृत जो परीक्षण होते हैं उनको अधिक विश्वसनीय माना जाता है। क्यों? क्योंकि प्रमापीकृत परीक्षण का मतलब होता है जो प-, अ, परीक्षण प्रमाणित हो, ठीक है, प्रमाणित हो, जैसे बोर्ड संस्थाओं द्वारा जो परीक्षण बनाए जाते हैं तो उस प्रकार के परीक्षण प्रमापीकृत परीक्षण के अंतर्गत आ जाते हैं। विकल्प 4 सबसे बेस्ट आंसर है प्रश्न नंबर 1 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 2 पे आते हैं। तो दूसरा प्रश्न है आपके, विशेषण शब्द का चयन कीजिए, कर्तव्य, भारतीय, गरिमा और चिकनाई। देखिए साथियों, यहाँ पर गरिमा, चिकनाई, कर्तव्य, इस प्रकार के ये जो शब्द है ये विशेषण शब्द नहीं है। चिकनाई शब्द यहाँ पर भाववाचक संज्ञा का शब्द है, गरिमा शब्द यहाँ पर भाववाचक संज्ञा का शब्द है, लेकिन ये जो भारतीय शब्द है ये एक विशेषण शब्द है। कैसा शब्द है? ये एक विशेषण शब्द है। तो भारत शब्द से मिला, ये बना हुआ है संज्ञा शब्द से, ठीक है। भारत एक संज्ञा शब्द है जिसमें ई प्रत्यय लगाने पर शब्द बन जाता है भारतीय, जो कि एक विशेषण बन जाता है। तो विकल्प नंबर आपका 2 सही है प्रश्न नंबर 2 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 3 पे आते हैं। तो आपके तीसरा प्रश्न, रचना के आधार पर वाक्य के कितने प्रकार होते हैं? 1, 2, तीन और चार। तो साथियों, रचना के आधार पर वाक्य के प्रकारों की बात करें तो कितने प्रकार के वाक्य होते हैं रचना के आधार पर? तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन से होते हैं उनको भी देख लेते हैं। एक होता है आपके सरल वाक्य, एक होता है आपके संयुक्त वाक्य और एक होता है आपके मिश्र वाक्य। तो ये जो तीन प्रकार है साथियों, ये किसके है? रचना के आधार पर वाक्य के प्रकार है। तो फिर कौन सा विकल्प सही है? तीसरा विकल्प आपके तीसरे प्रश्न में बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार पे आते हैं। तो आपके चौथा प्रश्न, कौन से समूह के सभी शब्द भ्रमर, भ्रमर मतलब भंवरे के पर्यायवाची है? तो भंवरे के पर्यायवाची यहाँ पर हर उस विकल्प को देखना है जिसमें सारे के सारे शब्द भ्रमर के पर्यायवाची आपको लगते हैं। मधुप, अली, मधुकर और तमचूर। दूसरा विकल्प है भंवरा, द्विरेप, कुसुमाकर और पुष्पक। तीसरा विकल्प है भौरा, भृंग, बसंत दूत और मयंक। और चौथा विकल्प है द्विरेप, चचरिक, कंजरक और मधुप। तो बताइए यहाँ पर कौन से विकल्प में आपको लग रहा है कि ये सभी शब्द ही भ्रमर के पर्यायवाची हैं। साथियों, प्रश्न संख्या चार को अच्छी तरह से देख लीजिएगा। इसका जो सही उत्तर है ये है विकल्प नंबर चार। द्विरेप भी भ्रमर का पर्याय है, चंचरिक भी भ्रमर का पर्याय है, गंजरक भी भ्रमर का पर्याय है और मधुप भी भ्रमर का पर्यायवाची है। तो विकल्प चार आपके चौथे प्रश्न में सही है। नेक्स्ट देखिएगा प्रश्न नंबर पांच है आपके, मॉन्टेसरी की समस्त विद्या आधारित है। किस पर आधारित है? ज्ञानेंद्रियों पर आधारित है, करके सीखने पर आधारित है, देखकर सीखने पर आधारित है और सुनकर सीखने पर आधारित है। तो पांचवें प्रश्न का आपको सही उत्तर देना है। देखिएगा, मैडम मारिया मॉन्टेसरी के द्वारा जितनी भी विद्या दी गई थी सभी विधियों में एक चीज कॉमन थी, वो है ज्ञानेंद्रियों पर बल देना। क्योंकि मॉन्टेसरी की समस्त विद्या ज्ञानेंद्रियों पर आधारित है। इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा अपनी विधियों में ज्ञानेंद्रियों के बल, ज्ञानेंद्रियों के ऊपर बल देने पर ज़्यादा प्रयोग किया है। तो विकल्प एक आपके पांचवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या छः की ओर बढ़ते हैं। तो साथियों आपका छठा प्रश्न, अत्यधिक शब्द में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है, गुण संधि है, वृद्धि संधि है और यण संधि है। तो देखो अत्यधिक का हम टुकड़ा करके देखते हैं। अत्यधिक शब्द का निर्माण किससे हुआ है? अति प्लस अधिक। किससे बना है अत्यधिक शब्द? अति प्लस, प्लस अधिक। तो इससे शब्द बना है अत्यधिक। और इसमें संधि कौन सी आ रही है? प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण है ई और बाद में आ रहा है ए, मतलब ई के बाद में यदि असमान स्वर आता है तो ई का क्या बन जाता है? ये, और शब्द यहाँ पर क्या बन गया? ये अत्यधिक। तो अर्थात यहाँ इसमें यण संधि है साथियों। कौन सी संधि हो रही है? यण संधि। चौथा विकल्प प्रश्न छह में सही है। नेक्स्ट बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सात पर।
साथियों, प्रश्न नंबर सात है, तू डाल डाल मैं पात पात, इसका सही अर्थ क्या होगा? एक से बढ़कर चालाक होना, एक से एक बढ़कर चालाक होना, पेड़ों पर चढ़कर खेलना, अपनी कला का प्रदर्शन करना और चोरी करने के बाद पकड़ाई में न आना। देखो, तू डाल डाल में पात पात, ये जो लोकोक्ति है इसका जो यूज किया जाता है किसके अर्थ के लिए किया जाता है साथियों? एक से एक बढ़कर चालाक होना। तू डाल डाल मैं पात पात, तू जितनी चालाकियां दिखाएगा मैं उससे भी ज़्यादा। तो विकल्प एक आपके प्रश्न संख्या सात में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या आठ पे आते हैं। तो आपके आठवां प्रश्न, चांदी का जूता, इसका सही अर्थ क्या है? रिश्वत का धन, बहुमूल्य वस्तु, वैभव प्रदर्शन और चालाकों का प्रदर्शन। तो साथियों, चांदी का जूता, इसके लिए जो अर्थ निकलता है वो है साथियों रिश्वत का धन। क्या कहा जाता है? रिश्वत का धन। इसके लिए चांदी का जूता वाक्य का प्रयोग किया जाता है। विकल्प एक सही है प्रश्न संख्या आठ में। नेक्स्ट बढ़ेंगे प्रश्न संख्या नौ की ओर। तो आपके नौवां प्रश्न है, बालोद्यान शिक्षण पद्धति के जन्मदाता कौन है? पेस्टोलॉजी है, फ्रोबेल है, मोंटेसरी है और एलन है। साथियों, बालोद्यान शिक्षण पद्धति जिसको हम किंडरगार्टन भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? किंडरगार्टन भी जिसको बोला जाता है साथियों, किंडरगार्टन ये किसके द्वारा दी गई थी? फ्रोबेल के द्वारा, ऑगस्टस फ्रेडरिक फ्रोबेल, इनके द्वारा ही ये विधि दी गई थी, ऑगस्टस फ्रेडरिक फ्रोबेल। तो साथियों यहाँ पर आपका दूसरा जो विकल्प है प्रश्न नंबर नौ में, ये आपका सही उत्तर है। बालोद्यान शिक्षण पद्धति के जन्मदाता कौन है? फ्रोबेल है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या दस की ओर बढ़ते हैं। तो आपके दसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है? वध्वीर्षा पद का संधि विच्छेद क्या होगा? वधु प्लस ईर्ष्या, वध्व प्लस ईर्ष्या, वधु प्लस ईर्ष्या और वधवी प्लस ईर्ष्या। तो देखो यह बेनी है, ये वह है, ये ठीक है, क्या है ये? वह है, है ना। देखो वध्वीर्षा शब्द का जो संधि विच्छेद अगर हम करते हैं तो इसका संधि विच्छेद होगा साथियों वधु प्लस ईर्ष्या। क्या होगा? वधु प्लस ईर्ष्या बराबर शब्द बनेगा वध्वीर्षा। इसमें जो प्रथम विकल्प है इसमें वधु में छोटे ऊ की मात्रा लग रही है जो कि गलत है, अतः विकल्प एक आपके इसलिए आपके गलत हो जाता है। तो ओनली तीसरा ही विकल्प प्रश्न संख्या दस में सही है। नेक्स्ट बढ़ते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह की ओर। तो ग्यारहवां प्रश्न है आपके, देशवासी शब्द का समास विग्रह क्या होगा? देश का वासी, देश में रहने वाला, देश में वास करने वाला और देश में वासी। तो भाई देश में वासी देशवासी नहीं कहलाता है, देश में रहने वाला या देश का वासी भी नहीं, बल्कि सही जो यहाँ पर समास विग्रह दे रखा है वो है देश में वास करने वाला। क्या कहा जाता है उसको? देशवासी कहा जाता है। विकल्प तीन आपके यहाँ पर सही है साथियों प्रश्न संख्या ग्यारह में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या बारह की ओर बढ़ते हैं। तो बारहवां प्रश्न, निम्नांकित में इक प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है। न्यायिक, अधिक, ऐतिहासिक और शैक्षणिक। तो देखो जो चारों ही शब्द हैं इनको तोड़ के देखते हैं। शैक्षणिक शब्द का निर्माण किससे हुआ है? शिक्षण प्लस इक प्रत्यय लगाने से शब्द बनता है शैक्षणिक। मतलब शैक्षणिक शब्द में इक प्रत्यय लगा हुआ है। आपको क्या देखना है? एक प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है। ऐतिहासिक शब्द की बात करें तो इसका निर्माण हुआ है इतिहास प्लस इक से। किससे? इतिहास प्लस इक से शब्द बनता है ऐतिहासिक। तो इसमें भी इक प्रत्यय लगा हुआ है। न्यायिक की बात करें तो इसका निर्माण हुआ है न्याय प्लस इक से शब्द क्या बन जाता है? न्यायिक। साथियों ये भी बिल्कुल शुद्ध और सही है, इसमें भी इक प्रत्यय लगा हुआ है, लेकिन अधिक, अधि प्लस इक नहीं होता है, अधि प्लस इक ऐसा नहीं हो रहा है साथियों, ये गलत है, ठीक है। अधिक में इक प्रत्यय नहीं लगा हुआ है। जो ब या दूसरा जो विकल्प है प्रश्न नंबर बारह में, यही आपका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेरह पे आते हैं। तो तेरहवां प्रश्न, कौन सा शब्द संधि की दृष्टि से अशुद्ध है? तदोपरांत, तदाकार, तथापि और तथैव। देखो यहाँ पर वापस हम टुकड़े करके देखते हैं तभी हमारे ये चीज़ें क्लियर होगी। अगर हम तथैव की बात करें तो तथैव शब्द का निर्माण तथा प्लस एव से मिलकर हुआ है और ये बिल्कुल वृद्धि संधि का शब्द है और ये बिल्कुल शुद्ध है, तो ये तो शुद्ध है। आपको क्या देखना है? अशुद्ध। तथापि शब्द की बात करें तो तथापि शब्द का निर्माण तथा प्लस अपि से मिलकर हुआ है और शब्द बना है तथापि। साथियों इसमें यहाँ पर कौन सी संधि हो रही है? दीर्घ संधि हो रही है, ठीक है, ये भी बिल्कुल शुद्ध है। तदाकार शब्द की बात करें तो इसका निर्माण हुआ है तत् प्लस आकार। किससे हुआ है? तत् प्लस आकार से शब्द बना है तदाकार। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ तत् का तय का क्या हो जाता है? द हो जाता है, और ये आ की मात्रा किसमें लग जाती है? द में, तो शब्द क्या बन जाता है? तदाकार। ये भी बिल्कुल शुद्ध है, अर्थात विकल्प नंबर जो एक है ये संधि की दृष्टि से अशुद्ध है, क्योंकि तदोपरांत का विच्छेद होता है तत् प्लस उपरांत, तत् प्लस उपरांत, तो त बन जाएगा द में और यहाँ उ की मात्रा लगेगी तो शब्द बनेगा तदुपरांत, न कि तदोपरांत। तो शुद्ध शब्द क्या होगा? तदुपरांत। इस प्रकार से तदोपरांत ओ की मात्रा नहीं उ की मात्रा लगेगी ये वाली, ठीक है। तो विकल्प ए वाला जो है प्रश्न नंबर तेरह में सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह पे आते हैं। तो चौदहवा प्रश्न, निम्नलिखित में कामदेव का पर्यायवाची नहीं है। पुष्प सर, मधुआ, पुष्प धनुआ और मीन केतु। देखो पुष्प धनुआ कामदेव का पर्यायवाची है, मीन केतु कामदेव का पर्यायवाची है, पुष्प सर कामदेव का पर्यायवाची है, लेकिन जो मधुआ शब्द है ये कामदेव का पर्यायवाची नहीं है। तो ब वाला या जो दूसरा विकल्प है प्रश्न नंबर चौदह में, यही आपका सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पंद्रह की ओर बढ़ते हैं। तो आपके पंद्रहवा प्रश्न देख लेंगे।
किस विधि में बार बार उच्चारण व कंठस्थीकरण पर बल दिया जाता है? सूत्र विधि में, पारायण विधि में, व्याकरण विधि में और भंडारण, भंडारकर विधि है ये, भंडारण नहीं है, भंडारकर विधि में, भंडारकर विधि में। तो साथियों जब भी प्रश्न ये पूछा जाता है कि कंठस्थीकरण पर बल, कंठस्थीकरण, ठीक है, तो कंठस्थीकरण पर सर्वाधिक बल यहाँ पर जो विकल्प दे रखे हैं उसके आधार पर बता रहा हूँ। पारायण विधि में साथियों, परायण विधि अगर विकल्प में है और कंठस्थीकरण की पूछे तो परायण विधि को सही करना है, परायण विधि विकल्प में नहीं है तो फिर आपको सूत्र विधि सही करना है। लेकिन यहाँ परायण विधि है तो दूसरा ही विकल्प आपके प्रश्न पंद्रह में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सोलह की ओर बढ़ेंगे तो आपके सोलहवां प्रश्न, भाषा शिक्षण की सर्वोत्तम विधि है निगमन विधि, प्रश्नोत्तर विधि, व्याख्या विधि और सूत्र विधि। देखो व्याख्या विधि को सर्वोत्तम विधि हम बिल्कुल भी नहीं कह सकते हैं भाषा शिक्षण की। अब दिए गए विकल्पों के आधार पर निगमन और सूत्र लगभग एक जैसी विधियां होती है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है प्रश्नोत्तर विधि, क्योंकि प्रश्नोत्तर विधि में छात्र सक्रिय रहते हैं, छात्र यहाँ पर छात्र अध्यापकों से प्रश्न भी पूछते हैं, मतलब छात्र आधारित विधि है ये, तो इसलिए विकल्प नंबर आपका दो प्रश्न संख्या सोलह में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सत्रह पे आते हैं, तो आपके सत्रहवां प्रश्न देख लेंगे। प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने से तात्पर्य है। प्राथमिक स्तर की बात की जा रही है साथियों, तो उच्च स्तरीय साहित्य पढ़ना, भाषा वैज्ञानिक तथ्य स्पष्ट करना, भाषा का व्याकरण सीखना और भाषा का प्रयोग सीखना। देखो प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने की अगर बात की जाती है तो साहित्य पढ़ाना ये कोई प्राथमिक स्तर पर साहित्यिक चीज़ें नहीं पढ़ाई जाती है। वैज्ञानिक तथ्य यहाँ पर प्राथमिक स्तर पर स्पष्ट नहीं किए जाते हैं। व्याकरण भी उच्च प्राथमिक स्तर से सिखाई जाती है। तो फिर आपका कौन सा विकल्प बचा? विकल्प नंबर चार, भाषा का प्रयोग सीखना। यहाँ पर भाषा सीखने का अर्थ लिया, लिया जाता है प्राथमिक स्तर पर। ओनली चौथा ही विकल्प आपके सत्रहवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट बढ़ेंगे प्रश्न नंबर अट्ठारह पर। तो अठारहवां प्रश्न साथियों, प्रश्न नंबर अट्ठारह है, सूक्ष्म शिक्षण की विशेषता नहीं है। कौन सी विशेषता सूक्ष्म शिक्षण की नहीं है? सूक्ष्म शिक्षण मतलब माइक्रो टीचिंग की बात की जा रही है यहाँ पर। तो शिक्षक प्रशिक्षण की एक तकनीक है ये। इसमें कक्षा का आकार छोटा होता है, इसमें एक कौशल को पूरा किया जाता है एक समय में, और ये अधिक समय का शिक्षण होता है। तो देखो माइक्रो टीचिंग अधिक समय का शिक्षण नहीं होता है, बल्कि कम समय में ही माइक्रो टीचिंग सिखाई जाती है साथियों। इसमें एक बार में एक ही कौशल को पूरा करते हैं, कक्षा का आकार भी पाँच सात बच्चों का ही रखते हैं, और शिक्षण प्रशिक्षण की ये एक तकनीक है शिक्षक प्रशिक्षण की। तो फिर आपके कौन सा विकल्प सही है प्रश्न नंबर अट्ठारह में साथियों? यहाँ विकल्प नंबर जो चार है यह आपके अठारहवें प्रश्न का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे प्रश्न नंबर उन्नीस पर। तो उन्नीसवां प्रश्न, वाक्य का वह अंश जो वाक्य के उद्देश्य के विषय में बताता है क्या कहलाता है? विधेय कहलाता है, विस्तारक कहलाता है, वाचक कहलाता है या उपवाक्य कहलाता है। उन्नीसवें प्रश्न का सही उत्तर दीजिएगा, कौन सा विकल्प आपके उन्नीसवें प्रश्न में सही है? तो देखो, वाक्य का वह अंश जो वाक्य के उद्देश्य के विषय में बताता है, उद्देश्य मतलब होता है कर्ता। जैसे मेरा भाई प्रशांत, मेरा भाई प्रशांत पुस्तकें अधिक पढ़ता है, प्रशांत पुस्तकें अधिक पढ़ता है, तो यह पुस्तकें अधिक पढ़ता है जो वाक्य है ये कहलाता है विधेय। तो वाक्य के उद्देश्य के विषय में कौन बता रहा है? पुस्तकें अधिक पढ़ता है, इसको ही विधेय कहते हैं साथियों। देखो विकल्प नंबर आपका एक सही है प्रश्न नंबर उन्नीस में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या बीस की ओर बढ़ेंगे तो आपके बीसवां प्रश्न, हजारों लोगों को मौत के घाट उतारकर वह तूफान थमाता, यह कौन सा वाक्य है साथियों? यह संयुक्त वाक्य है, यह मिश्र वाक्य है, यह एक सरल वाक्य है या इनमें से कोई भी नहीं? तो कोई नहीं को तो हम वापस हटा देते हैं। देखो, हजारों लोगों को मौत के घाट उतारकर वह तूफान थमाता, यहाँ पर एक वाक्य दूसरे से नहीं जुड़ा हुआ है तो मिश्र नहीं है, नहीं तो कोई विभाजक है, नहीं कोई संयोजक अव्यय है, तो ये संयुक्त भी नहीं है। अर्थात ये कौन सा वाक्य हुआ फिर? ये एक सरल वाक्य हुआ। तीसरा विकल्प आपके बीसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या इक्कीस की ओर बढ़ते हैं तो आपके इक्कीसवां प्रश्न, सूरदास खल कामरी चढ़े न दूजो रंग, इसका सही अर्थ क्या होगा? साधु अपनी साधुता नहीं छोड़ता, दुष्ट अपनी दुष्टता नहीं छोड़ता, काले कंबल पर रंग नहीं चढ़ता और मूर्ख कभी समझदार नहीं हो सकता। तो बताइए प्रश्न नंबर 21 में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो यहाँ पर ये जो वाक्य दे रखा है सूरदास खल कामरी चढ़े न दूजो रंग, इसका सही अर्थ होता है दुष्ट अपनी दुष्टता नहीं छोड़ता कभी भी। ठीक है, दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 21 में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 22 को देखेंगे तो आपके बाईसवां प्रश्न साथियों, बाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से अशुद्ध विकल्प का आपको चुनाव करना है। तो पहला विकल्प है तृष्णा का घृणा, दूसरा विकल्प है निषिद्ध का विहित, तीसरा विकल्प है निंद्य का स्तुत्य और चौथा विकल्प है मलिन का निर्मल। तो देखो बात करें अगर मलिन, मलिन का मतलब गंदे से लिया जाता है तो इसका विलोम निर्मल बिल्कुल सही है। निंद्य, निंदा करना, स्तुत्य, तो साथियों यहाँ पर यह भी बिल्कुल सही है। निषिद्ध का विहित ही होता है, लेकिन तृष्णा, तृष्णा का प्रेम होगा, घृणा नहीं होगा। विकल्प यहाँ पर तृष्णा का घृणा बिल्कुल गलत है। विकल्प एक आपका प्रश्न संख्या बाईस में सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेईस की ओर बढ़ेंगे तो आपके तेईसवां प्रश्न साथियों, तेईसवां प्रश्न थोड़ा बड़ा है, अच्छी तरह से देख लीजिएगा। निम्नलिखित वाक्यों में से मिश्र और संयुक्त वाक्य कौन सा है? मेरे पिताजी अस्वस्थ है और पलंग पर लेटे हैं, अतः वे अभी बाजार में नहीं जा सकते।
दूसरा विकल्प है, हमें जल्दी चलना होगा ताकि समय पर पहुंचे और जल्दी लौट भी आए। तीसरा विकल्प है, मैंने समझाया और उसने भूल सुधार ली तथा उसने फिर कभी गलती नहीं की। चौथा है, क्योंकि लड़का जल्दी उठा था इसलिए वह बस पकड़ सका और इसलिए वह समय पर भी पहुंच सका। तो यहाँ पर आपको क्या देखना है, मिश्र और संयुक्त वाक्य देखना है। तो साथियों अगर हम बात करें मेरे पिताजी अस्वस्थ है और, और यहाँ पर पलंग पर लेटे हैं, तो फिर ये तो संयुक्त वाक्य हो गया। आगे आपके क्या आना चाहिए, मिश्र वाक्य आना चाहिए, ठीक है। दूसरा देखें, हमें जल्दी चलना होगा ताकि समय पर पहुंचे, ताकि समय पर पहुंचे, ताकि से वाक्य जुड़ रहा है तो ये मिश्र वाक्य है, तो मिश्र तो मिल गया। फिर इसके बाद संयुक्त होना चाहिए, और जल्दी लौट भी आए तो और से वो अगला वाक्य जुड़ रहा है तो ये संयुक्त हो गया। अर्थात यहाँ पर प्रश्न नंबर तेईस में आपके जो दूसरा विकल्प है ये मिश्र और संयुक्त वाक्य है। कौन सा? मिश्र और संयुक्त वाक्य है। तो दूसरा ही विकल्प आपके तेईसवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या चौबीस पर। तो आपके चौबीसवां प्रश्न, कौन सा युग्म बेमेल है? विमेल नहीं बेमेल लिखा था ना, टाइपिंग मिस्टेक है। कौन सा युग्म बेमेल है? देखो, गीत विधि पद्य शिक्षण, द्विभाषा विधि अनुवाद शिक्षण, रंगमंच विधि नाटक शिक्षण, दंडान्वय विधि गद्य शिक्षण। तो देखो यहाँ पर अगर हम बात करें गीत विधि की, तो गीत विधि बिल्कुल पद्य शिक्षण के अंतर्गत आती है, क्योंकि गीत कि, किसका भाग है साथियों? पद्य का ही तो भाग है, ये तो सही है। द्विभाषा विधि अनुवाद शिक्षण में प्रयोग की जाती है, बिल्कुल द्विभाषा मतलब दूसरी भाषा में अनुवाद किया जाता है। रंगमंच विधि नाटक शिक्षण की विधि है, ये भी बिल्कुल सही है साथियों। लेकिन जो दंडान्वय विधि है, तो दंडान्वय विधि इन्होंने गद्य शिक्षण दे रखा है, जो कि गलत है, क्योंकि दंडान्वय विधि का प्रयोग गद्य में नहीं बल्कि पद्य शिक्षण में किया जाता है। तो विकल्प नंबर चार आपका जो है ये युग्म गलत है। तो चौथा विकल्प आपके प्रश्न नंबर चौबीस में सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पच्चीस पर। तो पच्चीसवां प्रश्न साथियों, पच्चीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है? किस भाषा शिक्षण सिद्धांत से अध्यापक की वस्तु में रोचकता आती है? अभ्यास का सिद्धांत, मौखिक कार्य का सिद्धांत, क्रियाशीलता का सिद्धांत, नियोजन का सिद्धांत। तो देखो रोचकता की बात की जा रही है साथियों, मौखिक कार्य के सिद्धांत से नहीं आएगी, बल्कि रोचकता आएगी क्रियाशीलता के सिद्धांत से, जिसमें छात्र करके सीखते हैं। तो अभ्यास में भी साथियों अभ्यास अभ्यास लिखा था यहाँ पर, अभ्यास में भी हो सकता है करके सीखे, लेकिन क्रियाशीलता का सिद्धांत पूर्णतः करके सीखने पर आधारित है। अतः तीसरा विकल्प सबसे बेस्ट आंसर है। लेकिन आपको कोई दूसरा आंसर लग रहा है प्रश्न नंबर 25 में तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या 26 की ओर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा, वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, कम से कम एक व्यक्ति को तो शेयर जरूर करिएगा साथियों। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट जरूर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर 26 को देख लेते हैं। आपके 26वां प्रश्न, शगुन मेरी सहेली है, अर्थ के आधार पर वाक्य का कौन सा प्रकार है? संभावनार्थक वाक्य है, विधानवाचक वाक्य है, इच्छावाचक वाक्य है और संकेतवाचक वाक्य है। तो देखो, शगुन मेरी सहेली है, इसमें संभावना की तो कहीं से कहीं तक कोई बात ही नहीं की जा रही है। इच्छावाचक, इच्छा या आशीर्वाद भी नहीं दिया जा रहा है, संकेत भी नहीं है, बल्कि ये एक विधानवाचक वाक्य है, क्योंकि नॉर्मल सी बात जहां पर की जाती है वो कहलाता है विधानवाचक वाक्य। विकल्प आपके दो सही है साथियों प्रश्न नंबर 26 में। नेक्स्ट बढ़ेंगे अब हम प्रश्न संख्या 27 की ओर। तो आपके 27वां प्रश्न, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है मनुष्य, ममता, निष्ठुर और सबल। तो साथियों मनुष्य अच्छा है, मनुष्य मतलब यहाँ पुल्लिंग शब्द है, फिर निष्ठुर भी पुल्लिंग शब्द है, सबल भी पुल्लिंग शब्द है, लेकिन यहाँ पर जो एक शब्द आ रहा है ममता, ममता अच्छी होती है, तो ममता यहाँ क्या है फिर एक स्त्रीलिंग शब्द है। तो सत्ताईसवें प्रश्न में आपके सेकंड विकल्प सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 28 पर। तो आपके 28वां प्रश्न, संहारक शब्द का संधि विच्छेद होगा सम प्लस हारक, सन प्लस हारक, सम जिसमें अलंत लगा हुआ है प्लस हारक, और स जिसमें अनुस्वार लगा हुआ है प्लस हारक। तो बताओ आप संगारक शब्द का संधि विच्छेद इनमें से क्या होगा? साथियों संगारक शब्द का जो सही संधि विच्छेद होगा वो होगा सम प्लस हारक, बराबर शब्द क्या बनेगा? संगारक। अर्थात यहाँ पर जो तीसरा विकल्प है इसमें सही संधि विच्छेद दे रखा है। तो 28वें प्रश्न में आपके थर्ड विकल्प बिल्कुल सही है। सम प्लस हारक गलत है, सन नहीं सम होता है, गलत हो गया, और यह अनुस्वार नहीं बल्कि आधा में आना चाहिए था। तो ओनली थर्ड विकल्प ही अट्ठाईसवें क्वेश्चन में सही है। नेक्स्ट सेकंड लास्ट क्वेश्चन देखेंगे आज के टेस्ट का। तो उनतीसवां प्रश्न है यहाँ पर, देखो निम्नलिखित शब्द में से कौन सा समास है? तत्पुरुष, बहुव्रीहि, अव्ययीभाव और द्विगु। तो देखो समास निकालने के लिए हमें सबसे पहले समास विग्रह करना पड़ता है। हस्तलिखित शब्द का अगर हम समास विग्रह करते हैं साथियों तो इसका समास विग्रह होता है हस्त के द्वारा लिखित या हाथों के द्वारा लिखित, क्या कहलाता है? हस्तलिखित। तो से अथवा के द्वारा कारक चिन्ह किसका होता है? तत्पुरुष समास का। कर्ता ने कर्म को करण से, करण तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है। किसका उदाहरण है? करण तत्पुरुष समास का ये उदाहरण है साथियों। विकल्प एक आपके प्रश्न संख्या 29 में सही है। अब आज का अंतिम और तीसवा क्वेश्चन, लेकिन वापस कह रहा हूं अभी तक भी वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो जरूर करिएगा साथियों। देखो 30 में से जितने प्रश्न आपके सही हुए हैं वो भी हमें कमेंट करके जरूर बता लीजिएगा। तो अंतिम और तीसवा प्रश्न, धीरे धीरे किस व्याकरणिक कोटि का शब्द है? क्रिया है ये एक, ये क्रिया विशेषण है, ये विशेषण है और ये सर्वनाम है। तो धीरे धीरे कोई सर्वनाम नहीं होता है। धीरे धीरे क्रिया विशेषण और क्रिया विशेषण, इन तीनों में से क्या है? तो साथियों धीरे धीरे क्रिया विशेषण है। जैसे घोड़ा धीरे धीरे चलता है, घोड़ा धीरे धीरे चलता है, धीरे धीरे चलता है, तो धीरे धीरे शब्द क्या है फिर उसकी ये क्रिया विशेषण है। दूसरा विकल्प आपके तीसवें प्रश्न में सही है। ये हिंदी का अठारहवां टेस्ट हमने पूरा कर लिया है। मिलते हैं अब अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए।